बच्चों, आपको Pryayvachi shabd अच्छे से समझ आ गए होंगे। अब हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे। दिए गए शब्दों के तीन तीन Pryayvachi shabd लिखिए। दिए गए शब्दों के तीन तीन Pryayvachi shabd लिखिए। बच्चों, आपको हर शब्द के लिए तीन तीन Pryayvachi shabd लिखने हैं। क्या लिखने हैं? आपको एक एक शब्द के लिए तीन तीन Pryayvachi shabd लिखने हैं। का आँख, आँख का Pryayvachi shabd क्या होगा? नेत्र, नयन, चक्षु। इसे लोचन भी कहते हैं। आँख का पर्यायवाची नेत्र, नयन, चक्षु। क्या होगा? नेत्र, नयन, चक्षु। तालाब, तालाब के लिए क्या आएगा? ताल, सर, सरोवर। तालाब का पर्यायवाची ताल, सर, सरोवर। क्या होगा? ताल, सर, सरोवर। सूर्य, सूर्य का पर्यायवाची सूरज, रवि, दिनकर। क्या होगा? सूरज, रवि, दिनकर। सूर्य का पर्यायवाची शब्द सूरज, रवि, दिनकर। अगला है बच्चों अग्नि। अग्नि, आग, अनल, पावक। अग्नि को क्या क्या कहते हैं? किस किस नाम से पुकारा जाता है? आग, अनल, पावक। अग्नि का पर्यायवाची शब्द होंगे आग, अनल, पावक। अगला है बच्चों दिन। दिन का वार, दिवस, वासर। दिन का पर्यायवाची होगा वार, दिवस, वासर। क्या होगा? वार, दिवस, वासर। एक बार फिर से करेंगे। आग का पर्यायवाची नेत्र, नयन, चक्षु, लोचन। तालाब का ताल, सर, सरोवर। सूर्य का सूरज, रवि, दिनकर। अग्नि का आग, अनल, पावक। दिन का वार, दिवस, वासर। अगला पढ़ें करेंगे बच्चों, समझेंगे हम। सही शब्द पर रिक्त स्थान पूरे कीजिए। सही शब्द द्वारा रिक्त स्थान पूरे कीजिए। क्या करना है? सही शब्द द्वारा रिक्त स्थान यानी खाली स्थान दिए गए हैं उनको आपने पूरा करना है। का खाली स्थान डैश कपड़ा का पर्यायवाची है। डैश कपड़ा का पर्यायवाची है। क्या है? वस्त्र। कपड़ा का पर्यायवाची वस्त्र। वस्त्र कपड़ा का पर्यायवाची है। अगला है पर्वत को डैश भी कहते हैं। पर्वत को डैश भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पहाड़। पर्वत को पहाड़ भी कहते हैं। पर्वत को पहाड़ भी कहते हैं। अगला है बच्चों रास्ता शब्द का समानार्थी भी है। रास्ता शब्द का समानार्थी डैश भी है। क्या है? राह। रास्ता शब्द का समानार्थी राह भी है। रास्ता शब्द का समानार्थी क्या होगा? राह। अगला है बच्चों डैश कमल का एक नाम है। डैश कमल का एक नाम है। क्या नाम है? जलज। जलज कमल का एक नाम है। जलज कमल का एक नाम है। फिर से समझेंगे बच्चों, वस्त्र कपड़ा का पर्यायवाची है। पर्वत को पहाड़ भी कहते हैं। रास्ता शब्द का समानार्थी राह भी है और जलज कमल का एक नाम है।